कि ये कुर्सी हमारे लिए कोई नई जरूर है तो सभी दिन हम लोग उस सब मनाये हैं और ऐसा नहीं लगा है जो कोई पतिवन्ध है हम लोगों पर चालिश वर्ष तक मैं इस कालिट की शेवा किया नमस्कार एक न्यूस 24 देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ श्रता जी अभी हम राम कृष्ण द्वारिका कॉलेज में मौजूद हैं और बता दे हमारे साथ यहां के प्रिंसिपल अर्विन कुमार भी मौजूद हैं बता दे कि इन्होंने छात्रों के लिए काफी संघर्ष किया है और उनकी जिन्दगी सही बनाने के लिए अपनी जिन्दगी को जोग दिया है आई इन से पूछते हैं कि नीचे से उपर तक के सफर में आपने काफी संघर्ष किया है तो कैसा मैसूस करते हैं इस कुरसी पे हम करते रहे और सारी लोगों की अनुकंपा विसेश किर्पा और आप जो उप हमारे सिक्षक थे और सिक्षेतर करमचारी की बहुत किर्पा थी कि हम को इस कुरसी पर लाने के लिए और मैं कुलपती चांसलर सिक्षा मंत्री सबको मैं धनवाद देता हूं कि इतना दूर की सफ पर में उन्होंने भी हमें हमारी जोगता के अनुसार हमारी महिनत के अनुसार उन्होंने कुरसी दिया है मैं सारे लोगों को धनवाद के देता हूं और जहां तक आपने अभी पहले कहा कि छात्र मैं अस्ट्रेंट उनियन से ही छात्र संके सिक्षक का भी नेता रहा हूं औ और यहां भी जब से मैं जोil किया हो सिक्षक संका सचीव हमेंसा रहा हूँ। और सिक्षक करमचारी की समस्या पर हमेसा हम झूझते रहते हैं। तो लोगों से बाचीत में पदा चला कि दो सिक्षक भी यहां से विदा ले रहे हैं। तो कहीं ना कहीं आपकी साथ उनका अच्छा खासा सफर रहा था तो क्या कुछ वैसे मोमेंस जो आप शेर करना चाहेंगे साजा करेंगे हमारे बरिश्टम सिक्षक थे और बरिश्टम सिक्षक हमारे यहां मैथली के हेड़ डिपार्टमेंट डॉक्टर इंद्रा जहा और फि कि आप विदाई भी ले रहे हैं मैं आप लोगों को कि माध्यम से भी धनवाद देता हूं कि आप लोग भी सबसर पर आए हमारा भाग्य है कॉलेज का भाग्य है कि आप आए और आपने कभरेज किया न्यूज को यह बहुत-बहुत धनवाद है हर किसी के जिंदगी में सब्सक्राइब हमसे भी सिनियर थे और पिछले मेना इन्होंने सेवा निर्वित हुए हैं इनका हमेशा प्रेजित मेरे साथ रहा है क्या अर्विन जी इतना दिन जब सब कामकर ही रहे हैं तो आपको प्रोफेसर इंचार्ज प्रिंस्पल बन जाना चाहिए हमारे जो सुब इसे माध्यम से मैं आपको बता देना चाहता हूं कि हम चाहते हैं कि जो काम तब होता है जब होना होता हो हमें बहुत पहले इस महाविद्याला का परधनाचार्ज बनना था लेकिन कुछ समय का सरक्वस्टांसे सहसा आया जो हम नहीं बन पाए हमारे मित्रों हमारे सहभाग सिक्षक करमचारी छात्र ने प्रेडित किया कि सारा काम आफिक करते हैं तो सर आपको इंचार्ज या प्रिंस्पल बन जाना चाहिए मैं सारे लोगों को आपके नियूज के माध्यम से धन्वाद देता हूं और वह हमारे लिए प्रेडित था तो अपनी नीजी जिन्दगी की सफर का बात करें तो क्या कुछ साजय करना कि चाहेंगे हमारे दर्शो को किसा मेरी प्रियर जिन्दगी नहsmith जिन्दगी है कुछ दिवाल अगर जोड़ा है ते मेरा भी आतोगा और हमने हमेसा अनुसासन पर जोड़ दिया है हमारे यहां परिक्षा होती है वसीम जी आते थे वसीम जी भी यहीं पर हमारे विद्यारती थे और देखा है हमारे साथ काम करने का तोर तरीका हमने इस कॉलेज को बहुत शुरू से प्रैमरी प्रियर से ही इसको यहां तक लाने का मैंने काम किया है हमारे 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 दो बच्चे हैं एक बच्चा संजोग से हमारे पोलिटिकल साइंस एम में किया नेट उट किया है अभी वह तैयारी में लगा हुआ दूसरे बच्चे मेरे इंजिनियर है जो बंगल तो पहले आप सिक्षक थे और चातरों के लिए संघर्ष करते थे और आपक पैठें से अलग नहीं करते हैं और अभी भी हमने अपने टीचरों को करम्चारी को चात्राइब को भुला करके लिए जो सही काम है मैं पहले भी किया और आज भी आपका सही काम मैं करूँगा आपके साथ मैं बचन बद हूँ छात्रों को एडवाईज देने की बात करें तो कोई अपने अनुभव के हिसाब से कोई एक एडवाईज से जो हमारे दर्शक जो कुछ छात्र भी देख रहे है वो भी अपनी जिंदेगी में उसे अपना है चात्र को हम यही कहते हैं जो आप सिक्षा पा रहे हैं उसको सही धंग से उपियोग कीजिए आपके लिए वही एक मुल चीज है जो आपको आगे बढ़ने में आपकी मदद करेगा और आप इसको मुल रूप दे करके अध्यान अध्यापन में अपना समय दीजिए और पढ़ किया और आगे जाईए जी बहुत बहुत शुक्रिया हम सज़रने के लिए तो यह देखा अर्विन कुमार जी ने अपनी लाइफ के सीखे वे जो मोमेंस से वह आपके साथ साजा किये उमीद करते हैं कि आप भी इनकी कुछ बाती बताये में बाते को अपने जिन्दगी में उतारेंगे और अपने जिन्दगी को सवार लेंगे हैं स्टूडेंट भी यहां के बहुत मेधावी हैं और एक बात हम यहां का देखते हैं यह पुन्य भूमी है हमारा कॉलेज जैसा इसका नाम है रामकृष्ण द्वारिका महाविडाल है यहां से कोई बहुत पीछे होके नहीं गया है बहुत आगे बढ़े हैं चाहे तो वह हमारे टीचर हो नन टीचिंग हो यहां के मेरे स्टूडेंट हो अपने अपने चेत्र में बहुत आगे कर चात्रों को जीवन सवारने के लिए काफी शंघर्ष किया अपने तो क्या कुछ एड़्वाइस देना चाहेंगी चात्रों हम एक ही एड़्वाइस करेंगे जो पढ कि इसके बाद जो भी सेकेंडरी वर्क है वो करते रहें लेकिन जो मूल उनका जो है जो उनको प्रैमली जो उनको पढ़ना है और बिल्या के चेत्र में आगे बढ़ने के बाद ही कोई सफलता उनको अच्छी तरह और वो इस्तिर रहेगा परमाने तरह बहुत बहुत शुक करना चाहिए? मैं डॉक्टर कुल विहारी प्रिशाद विभागा ध्यक्स पूर्मेजर था आज मैं से बाद में हो चुका हूँ सबसे पहले मैं ये बता देना चाहता हूँ कि करीब 40 वर्स तक मैं इस कालेट की शेवा किया और हमारे मानिये प्रहनाचार अरविंद कुमार जी हम लोग साथ ही जोएन किये थे जो है बहुत तरह की समस्याइं उस समय थी तेरासी किया लेकुन सभी समस्याओं से निजात पाते हुए आज इस मुकाम पर हम लोग पहुंचे हैं और एक ही उसका मंत्र रहा है कि इमांदारी के साथ परहाई करना बच्चों को सिच्छा देना ये सबसे पहले प्राथिमिक्ता रहा है सभी सिच्छकों का एक उद्रेस रहता था कि अधीक से अधेके विद्यार्थिय को हम लाब देशके कलास की अलग बात है कलास के साथ साथ है बाहर में भी किसी भी तरके कोई ये समस्षा रहता था सीलेवस तो अलग चीज़ है सीलेवस को हम लोग कभर करते थे लेकिन साथ ही साथ उसके मौरिलीटी को बुष्टप करने के लिए हमारे सारे सिच्छागन इस महाविद्याले के वहततपर सुरू से ही रहा है और यही कारण है कि अबल दर्यों में ये राम कृष्ण दौार का महाविद्याले का नाम रहा है सुरू से आप रिजल्ट का परसेंट्रेश देख लेए सुरू से और कारण है कि लड के वहां के लड़के बहुत अच्छे रहीघछटर में कर रहे हैं इंज्घ्यर invest रही इव दीश्यली को प्राइड करेंस ऑप कभी कम नम्मर आएंगे लेकिन एक जीवन मंजिल को तैग करने के लिए कई फैक्टर की आप सकता होती है अब मेरा गुरू का एक उत्तरदाई को होता है उसको अच्छे मार्क प्रकैशर है खासर कि मैं फिलोस्ट्री के भी द्यारती होने के नाते टीचर होने के नाते मैं इत दो मंत्र हैं जो हम एक मंजिल तक पहुचा सकता है और यही मैं मेंसे देना चाहता हूं अपने करतव का पालन करने के साथ साथ अपने चरित्र को और अपने साथी साथ देखती हैं आज है हमारे महाविध द्याले से दो सिक्षक बीदा हो रहे हैं एक दर्शन सास्ट के कुंज भिहारी जी डॉक्टर कुंज भिहारी जी और एक डॉक्टर इंद्रा जा और ये दोनों के साथ मेरी जिन्द की शुरू हुई थी लेकिन आज ये लोग रिटायर कर रहे हैं और प्रेड़ना के सोर्त रहे हैं एक दार्शनिक हैं तो दूसरे साहित्यकार और ये हमेशा हम लोगों को मारुदर्सक करते रहे हैं कभी किसी तरह की कोई परेशानी इन लोगों के साथ नहीं हुई हमेशा बड़ों का फर्ज इन लोगों ने अदा किया है तो हम तो यही कहें है कि इस वर इनको स्वस्त रखें और इन्हीं सब्दों के साथ हैं विराम लेती हैं